नमस्कार शिक्षक साथियों, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बुनियादी भाषा और संख्या ज्ञान से संबंधित जो स्कूल रेडीनेस मॉड्यूल अर्थात चहक प्रशिक्षण चल रहा है, उसी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण किट्स, कुछ महत्वपूर्ण स्कूल लर्निंग मटेरियल्स आया हुआ है, इसे हम लोग समझेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ये बड़ा वाला जो बॉक्स है, इसी में FLN school kit class one to five के लिए आया है। तो सबसे पहले हम लोग पहली कक्षा के लिए यह जो बॉक्स है क्लास वन के लिए, इसमें क्या-क्या सामान यानी क्या-क्या वस्तुएँ बच्चों के पहली क्लास के बच्चों को पढ़ने के लिए आया है, यानी कि जो एक टी एल एम होता है उसी को मान सकते हैं, उसी आधार पर बच्चे किस प्रकार से अध्ययन करेंगे। तो इस बॉक्स में यह सब सारी सामानें थी, हम एक एक करके आपको इस सामान के बारे में परिचित करवाना चाहेंगे। यह है डमी कॉइन्स, आप देख सकते हैं इसमें डमी कॉइन्स मतलब हो गया कि जो सिक्के हैं उसका डमी यानी गुंगा, डमी मतलब गुंगा होता है, गुंगा सिक्का या कहीं चलेगा नहीं, लेकिन बच्चे इससे समझ सकते हैं कि दस रुपये का सिक्का है, पाँच रुपये का सिक्का है, दो रुपये का सिक्का है। चेन लिंक्स है जिसे आप देख सकते हैं, और इसे इस तरह से डिफरेंस कलर, भिन्न भिन्न कलर को जोड़ करके आप एक चैन बना सकते हैं और इसकी सहायता से बच्चों को गिनती भी सिखा सकते हैं। किस प्रकार से गिनती सिखाएंगे, इससे मेजरमेंट भी कर सकते हैं, लंबाई मापने में भी काम कर सकते हैं, बित्ता या हाथ की सहायता से जोड़ करके इसे बना सकते हैं, जिसका हम लोग विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। फिलहाल हम लोग यहाँ पे इस वीडियो में जो पहली क्लास के बच्चों के लिए सामान उपलब्ध है पढ़ने के लिए, यानी कि टी एल एम, उसके बारे में सबसे पहले परिचित हो जाते हैं। तो हम लोग डमी कॉइन्स के बारे में परिचित हो चुके हैं, उसके बाद चेन लिंक्स के बारे में भी परिचित हो चुके हैं, और यह कुल मिला करके सौ पीस इसमें डाला हुआ है। अब हम लोग इसको समझते हैं, इसे आप देखे ही हैं, यह उसी प्रकार से डमी रुपीज़ है और इसमें एक रुपये का ऊपर है और भी अन्य अंदर में सौ रुपये का, पचास रुपये का, दो हज़ार रुपये का सभी आपको इसमें अवेलेबल है, जो कि बच्चों को आप दिखा दिखा करके उसको इसके बारे में परिचित करवा सकते हैं और पूछ सकते हैं। इससे फिर उसे जोड़ने और घटाने के लिए भी आप सिखा सकते हैं। आगे चलते हैं, आगे है यह स्टूडेंट वॉच, है ना, यह क्या है, स्टूडेंट वॉच है और इसमें दो ही सुई, हम लोग वॉच में नॉर्मली देखते हैं कि तीन सुई होती है, लेकिन यहाँ पे जो सेकंड वाली सुई है वह नहीं दिया गया है, और यह है मिनट वाली सुई या घंटे वाली सुई। यदि मिनट वाली सुई को आप एक राउंड मूव करवाएंगे तो यह घंटे वाली सुई स्वतः खिसक खिसक करके एक घंटे में बदल जाएगी, यानी अगले घंटे पहुंच जाएगी। तो यह हुआ स्टूडेंट क्लॉक। उसके बाद हम लोग आगे परिचित होते हैं सामानों से। यह है टू राउंड्स, यानी कि इसमें आप देख सकते हैं जब खोलिएगा इसे तो इसमें दो रड्स दिया हुआ है, एक और दो।
यह है दो रड्स, और इसी में फिर एबेकस है, यह जो गोल गोल देख रहे हैं, और इसका यह जो यहाँ पे यह है, यह बेस है, इसी पे सेट किया जाएगा। उसके बाद हम लोग हिंदी अक्षर फ्लैश कार्ड यह कक्षा एक ही के लिए आया, जिसमें 40 कार्ड इसमें दिया हुआ है, और इसे बच्चों को पढ़ने में जो कि हिंदी अक्षर होती है उसे आसानी से सिखाया जा सकता है। तो इसमें इस प्रकार से है, यहाँ पे देख लीजिए बहुत सुंदर पिक्चर के साथ अच्छे तरह से इसे उकेरा गया है। और इस कार्ड में को है, को से कमल, उसके बाद खो गो, आगे बढ़ते चलेंगे तो आपको इसमें हर वर्णमाला का मिलेगा। और भी कुछ इसमें है अलग ढंग की वर्णमाला, पूरे एक जगह ओ आ हर सही दीर्घई दिया है। तो इसको आप सावधानी से देख करके समझ लेंगे और बच्चों को जहाँ तक प्रयास होगा उसे समझाने का प्रयास करेंगे। तो यह हुआ हिंदी अक्षर के लिए फ्लैश कार्ड। उसके बाद इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स, इसमें भी उसी प्रकार से कार्ड दिया हुआ है, जिसे हम लोग खोल करके समझ लेते हैं क्या है। तो इसमें इंग्लिश में ए है, ए से एप्पल, बच्चों को दिखा करके इसे समझाएंगे। फिर बी से बैट, और भी इसी तरह से यह संभवतः जेड तक होगा। और आगे भी कुछ दिया हुआ है जिसे आप समझ सकते हैं। इसके दोनों पार्ट्स में कुछ न कुछ फिगर दिया हुआ है, बड़ी अल्फ़ाबेट और उसके बाद छोटी अल्फ़ाबेट दोनों दिया हुआ है। अब हम लोग आगे आ चुके हैं। यह है पैटर्न, यह पैटर्न है जिसमें 100 सेट दिया हुआ है। तो पैटर्न मीन्स इसमें हर प्रकार की आकृति आपको देखने को मिलेगी। इस पैटर्न को आप देख सकते हैं और कह सकते हैं कि यह वर्ग है। बच्चों को दिखा करके समझाएंगे कि किस प्रकार की आकृति है। इस आकृति के सहायता से उसे कलर भी पहचानवा सकते हैं। बच्चे कलर के बारे में भी बोलेंगे कि यह किस कलर का है। अब आगे यह इसको देख सकते हैं, यह पैटर्न, यह षटकोणीय है, यानी छह कोणीय है, इसमें छह लाइन दी हुई है, छह किनारा भी कह सकते हैं। और इसको दिखा करके बच्चों का कलर भी पहचान पहचानवा सकते हैं और यह कौन सी आकृति है इसके बारे में बता सकते हैं। तो यह हो गया आपका पैटर्न सेट, और इसमें 100 पैटर्न दिया हुआ है जिसमें त्रिभुज, वर्ग, गोला, बेलन, शंकु सभी आकृतियां इसमें आपको मिल जाएगी। तो यह हो गया टू डायमेंशन इसको कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इसमें देखेंगे ज्योमेट्रिकल सॉलिड्स, तो इसमें आपको थ्री डायमेंशन में सब कुछ देखने को मिलेगा और थ्री डायमेंशन का अर्थ हो गया कि आप एक ही समय में तीन भागों को एक ही समय में देख सकते हैं। तो जिसमें इस प्रकार से है, यदि आप इसको देखने का प्रयास करेंगे तो वन टाइम से थ्री साइड्स को हम इसमें विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं। उसी प्रकार से यह गोला आपका हो गया स्पेयर, और इसकी सहायता से इसको बच्चों को कुछ न कुछ ज्ञान प्राप्त करवा सकते हैं। और हर प्रकार के वस्तुओं से इसमें जो भी वस्तुएं दी हुई है, अब बेलन है, शंकु है और तरह तरह की अनेक प्रकार के त्रिभुज है, और इससे परिचित करवा सकते हैं। घन घना भी इसमें है, सारी चीज़ें। तो यह हो गया geometrical solid set of forty, इसमें चालीस इसमें आकृतियां दी हुई है। अब कुछ कार्ड्स हैं, इसमें नीचे दिए गए चित्रों को देखकर बताएंगे कि एक क्रियाएं आप कब करते हैं। इधर भी है कुछ, नीचे दिए गए चित्रों को देखकर बताएंगे कि एक क्रियाएं कब करते हैं। बच्चों से पूछना है तो यहाँ पे है कि नाश्ता करना, नाश्ता कब करते हो बच्चों? बच्चे की ओर से रिप्लाई आएगा कि इतना टाइम में नाश्ता करते हैं। स्नान कब करते हैं, उसके बाद सोकर कब जगते हैं, सोकर कब उठते हो, फिर कहानी सुनकर सोना कब है। इन सारी चीज़ों से बच्चों को अवगत कराएंगे और बच्चों से रिप्लाई ज़रूर लेंगे। उसके बाद इसी में यह देख रहे हैं, यह है नंबर बैलेंस मिनी, यह पार्ट में टूटा हुआ है, खुला हुआ था, इसे मैं पहले से ही अरेंज करके सेट करके रखा हूँ। तो इसमें देख, देख सकते होंगे आप, नंबरिंग आपको दिखती होगी आगे से, यहाँ से एक दो तीन चार दस तक है, जैसे कि संख्या रेखा होती है, लेकिन इसमें दोनों में पॉजिटिव पार्ट्स ही है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। फिर राइट हैंड और लेफ्ट हैंड यानी कि बायां और दायां में दोनों में दस तक है। तो बैलेंस करने का इसका प्रोसेस है कि यदि आप एक पर एक इस प्रकार से इसको टांग देंगे तो दूसरा यदि तीसरे पर करते हैं जा करके, तो निश्चित रूप से यह देखिए यह अनबैलेंस हो चुका है। यदि एक पर इधर इस, इस ओर कुछ आकृति कुछ भार को यदि लोड कीजिएगा और इधर भी राइट साइड में भी लोड कीजिएगा तो यह दोनों फिक्स बैलेंस में होगा। तो इसकी सहायता से बच्चों को गिनती की संख्या और नंबर सिस्टम को सही से समझा सकते हैं। उसके बाद इसी किट में एक दो बुक आई थी, इसे आप देख सकते हैं, मेरी प्रिय कहानियाँ। तो यह क्लास वन के बच्चों के लिए है, इसमें अच्छी अच्छी कहानियाँ दी हुई है। इस कहानियों की सहायता से बच्चों को यानी बच्चों के स्किल में यानी बच्चों की जो प्रगति है उसको डेवलप कर सकते हैं। उसके बाद माई स्टोरी बुक, यह दूसरी किताब है जो कि इंग्लिश की किताब है और इसमें भी इंग्लिश कहानियाँ यानी कि कहानियाँ ही स्टोरीज ही दी हुई है, लेकिन इंग्लिश में दी हुई होगी, इंग्लिश में ही दी है और इसकी सहायता से बच्चों को पढ़ा करके उसके ज्ञान में वृद्धि कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से क्लास वन के बच्चों के लिए FLN किट जो आया है उसमें क्या-क्या मटेरियल्स था उसकी जानकारी प्राप्त की है। अब हम लोग आगे नेक्स्ट वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे, इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे कि यह सब वस्तुओं का, यह सब जो मटेरियल्स है किस प्रकार से यूज करेंगे। Thanks for watching, good bye.